अध्याय चार यह कदम का पेड अगरमा होता यमोना तीरे मैं भी उस पर बैक नहीं बनता धीरे धीरे ले देती यदि मुझे बासूरी तुम दो पैसे वाली किसी तरह नीचे हो जाती यह कदम की डाली तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता उस नीची डाली से अम्मा उचे पर चड़ जाता वहीं बैट फिर बड़े मजे से मैं बासूरी बजाता अम्मा अम्मा कहे बंसी के स्वर में तुम्हें बुलाता सुन मेरी बंसी कोमा तुम इतना खुश हो जाती मुझे देखने काम छोड़ कर बाहर तक तुम आती तुमको आता देख बासूरी रख में चुप हो जाता पत्तों में छिप कर धीरे से फिर बासूरी बजाता गुस्सा होकर मुझे डाटती कहती नीचे आजा पर जब मैं ना उतरता हसकर कहती मुन्ना राजा नीचे उतरो मेरे राजा तुम्हें मिठाई दुंगी नहीं खिलोने माखन मिसरी दूद मिलाई दुंगी मैं हसकर सबसे उपर की टहनी पर चड़ जाता एक बार कहे माँ पत्तों में वहीं कहीं छिप जाता बहुत बुलाने पर भी माँ जब मैं ना उतर कर आता तब मा रिदे तुमारा बहुत विकल हो जाता तुम आचल पसार कर अमा वहीं पेड के नीचे इश्वर से कुछ विंती करती बैठी आखे मीचे तुम्हें ध्यान में लगा देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आचल के नीचे छिप जाता तुम घबरा कर आँख खोलती फिर खुश हो जाती जब अपने मुन्ने राजा को गोधी में ही पाती इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे मा कदम का पेड अगर यह होता या मुना तीरे